नमस्कार, मैं वसंत रावल Jyotish Vidya Gyan चैनल के अंदर आज मैं आपको बताने आया हूं कुंडली के वो कौन से छह भाव है जिसमें शनि बैठा हो तो सर्वोत्तम फल देता है। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले नंबर पे आता है तीसरा भाव। अगर कुंडली के अंदर तीसरे भाव में शनि बैठा हो तो अति विशिष्ट फलदायी माना गया है, क्योंकि तीसरा भाव कड़ी मेहनत का भाव है, परिश्रम का भाव है और शनि ग्रह खुद कड़ी मेहनत और परिश्रम का कारक ग्रह है। तो जब शनि तीसरे भाव में बैठ जाता है तो अति विशिष्ट फलदायी बन जाता है। जिसकी भी कुंडली के अंदर शनि तीसरे भाव में बैठा हो तो ऐसा व्यक्ति बहुत ही मेहनतू होता है, कड़ा परिश्रम करने वाला व्यक्ति होता है। ऐसा व्यक्ति अपनी जिम्मेदारियों के प्रति, अपने काम के प्रति पूरा ईमानदार, वफादार, नीतिवान होता है और ऐसे व्यक्ति को मेहनत करना बहुत अच्छा लगता है। ऐसा व्यक्ति अपनी कड़ी मेहनत से, अपने दमखम पर, अपनी काबिलियत से अपना भाग्योदय करता है। दूसरे नंबर पे आता है छठवां भाव। अगर कुंडली के अंदर शनि छठवें भाव में बैठा हो तो अति विशिष्ट फलदायी माना गया है, क्योंकि छठवां भाव ऋण, रोग, शत्रु का है और शनि पाप ग्रह है और पाप ग्रह जो भी भाव में बैठ जाता है उस भाव के फल को नाश कर देता है। अर्थात शनि छठवें भाव के अंदर ऋण, रोग और शत्रु का नाशक होता है। इसीलिए कहा गया है कि छठवें भाव में शनि शत्रु हंता माना गया है, अर्थात शत्रु का नाश करने वाला माना गया है। और यही शनि अपनी तीसरी दृष्टि से अष्टम भाव को देखता है तो व्यक्ति को दीर्घ आयु प्रदान करता है। शनि अपनी सप्तम दृष्टि से बारहवें भाव को देखता है तो बारहवें भाव के अशुभ फल को नाश करता है। और यही शनि अपनी दसवीं दृष्टि से तीसरे भाव को देखता है तो ऐसे व्यक्ति को बहुत ही मेहनतू, ईमानदार, वफादार, नीतिवान बनाता है। अभी हम आते हैं तीसरे भाव पर कि कौन सा तीसरा भाव है जिसके अंदर शनि बहुत अच्छा फल देता है। तो सुनिए, शनि सप्तम भाव में बैठा हो तो भी सर्वोत्तम फल देता है, क्योंकि शनि सप्तम भाव के अंदर दिग्बली होता है। और दिग्बली क्यों होता है वो मैं आपको बताना चाहता हूं, क्योंकि काल पुरुष की कुंडली के अंदर सप्तम भाव के अंदर तुला राशि आती है और शनि तुला राशि के अंदर उच्च का होकर शशयोग नामक पंच महापुरुष राजयोग बनाता है। इसीलिए शनि को सप्तम भाव के अंदर दिग्बली माना गया है। जिसकी भी कुंडली के अंदर शनि सप्तम भाव में बैठा हो, ऐसे व्यक्ति बहुत ही मेहनतू होते हैं, स्वमानी स्वाभिमानी होते हैं, ईमानदार, वफादार, नीतिवान होते हैं। शनि सप्तम भाव के अंदर स्वगृही या उच्च का होकर बैठा हो तो शशयोग नामक पंच महापुरुष राजयोग निर्माण करता है। तो ऐसे व्यक्तियों को सेवा भाव, परोपकार, एन जी ओ चलाना, दुखियों की मदद करना, समाज के उत्थान के लिए कार्य करना, लोगों को न्याय दिलाना जैसे काम करें तो बड़ी उम्र के अंदर उसे समाज के अंदर मान सम्मान और पद प्रतिष्ठा की प्राप्ति होती है और उनके मरने के बाद भी लोग उन्हें अच्छे कामों के लिए याद करते हैं। उसके बाद आता है आठवां भाव। अगर शनि आठवें भाव में बैठा हो तो भी सर्वोत्तम फल देता है। क्यों? क्योंकि जो आठवां भाव है ये शनि का कारक भाव माना गया है और जिसकी भी कुंडली के अंदर शनि आठवें भाव में बैठा हो तो ऐसा व्यक्ति दीर्घ आयु प्राप्त करता है। अगर शनि अष्टम भाव के अंदर विपरीत राज्यों की कंडीशन बनाता हो तो ऐसे व्यक्ति बहुत ही इमोशनल, सेंसिटिव, भावनात्मक होते हैं। ऐसे व्यक्ति अपने फैमिली के लिए अपना पूरा जीवन समर्पित कर देते हैं। खुद की सभी इच्छाओं को दबाकर अपने फैमिली के सभी व्यक्तियों की सारी इच्छाएं पूरी करने वाले व्यक्ति होते हैं। और ये भी देखा गया है कि ऐसे व्यक्तियों को गूढ़ शास्त्र के प्रति बहुत रुझान होता है, जैसे कि ज्योतिष शास्त्र, वास्तुशास्त्र, रत्न शास्त्र, तंत्र मंत्र शास्त्र जैसे शास्त्र सीखना इन्हें बहुत अच्छा लगता है। उसके बाद आता है दसवां भाव। शनि दसम भाव में बैठ जाए तो भी सर्वोत्तम फल देता है। क्यों? क्योंकि जो दसवां भाव है ये शनि का कारक भाव माना गया है। क्यों कारक माना गया है वो भी मैं आपको बताना चाहता हूं। <coughs> काल पुरुष की कुंडली के अंदर दसम भाव के अंदर मकर राशि आती है और मकर राशि के अंदर शनि स्वगृही बनकर शशयोग नामक पंच महापुरुष राजयोग बनाता है। इसीलिए शनि को दसम भाव का कारक भाव माना गया है। जिनकी भी कुंडली के अंदर शनि दसम भाव में बैठा हो तो ऐसे व्यक्ति बहुत ही मेहनतू, ईमानदार, स्वमानी, स्वाभिमानी होते हैं और नियमों का उल्लंघन किए बिना कायदा कानून के दायरे में रहकर अपना काम करने वाले लोग होते हैं। और उसमें भी अगर शनि स्वगृही या उच्च का हो के दसवें भाव में बैठा हो और शशयोग नाम का पंच महापुरुष राजयोग बनाता हो तो ऐसे व्यक्ति को शनि की महादशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतर दशा के अंदर बहुत बड़ा लाभ होता है और ऐसे व्यक्ति धनवान, यशवान, कीर्तिवान होते हैं और समाज के अंदर पद प्रतिष्ठा की भी प्राप्ति करते हैं। उसके बाद आता है बारहवां भाव। शनि बारहवें भाव में बैठा हो तो भी बहुत अच्छा मानते हैं। क्यों? क्योंकि बारहवां भाव शनि का कारक भाव माना गया है और यह भी माना गया है कि शनि बारहवें भाव में मोक्षदायी होता है। तो जिसकी भी कुंडली के अंदर शनि बारहवें भाव में बैठा हो, मैंने देखा है कि उन लोगों का भाग्योदय जन्म स्थान से दूर जाने से होता है। जिसकी भी कुंडली में शनि बारहवें भाव में बैठा हो, अगर ऐसा व्यक्ति जन्म स्थान से दूर जाकर कहीं नौकरी करे तो निश्चित तौर पे उसे बहुत लाभ होता है। जैसे कि काफी लोग विदेश में जाकर नौकरी करके बहुत अच्छा धन कमाते हैं। और यही शनि अपनी सातवीं दृष्टि से छठवें भाव को देखता है तो शत्रु के ऊपर विजय प्राप्त करता है, शत्रुओं का नाश करता है। प्रिय दर्शकों, अभी हमने जाना कि कुंडली के अंदर शनि तीसरे और छठवें भाव में बैठा हो तो अति विशिष्ट फलदायी माना गया है। शनि सप्तम भाव के अंदर दिग्बली होने के वजह से बहुत अच्छा फल देता है और शनि छठवें, आठवें, दसवें और बारहवें भाव का कारक भाव माना गया है। यानी छठवें भाव का कारक है, आठवें भाव का कारक है, दसवें भाव का और बारहवें भाव का कारक है। तो इन भाव के अंदर भी अगर शनि बैठ जाता है तो बहुत अच्छा फल देता है। सिर्फ शर्त यह है कि शनि नीच राशि में निर्बल नहीं होना चाहिए, शनि अस्त का नहीं होना चाहिए, शनि बहुत कम डिग्री का नहीं होना चाहिए, यानी कि जीरो, एक, दो डिग्री का नहीं होना चाहिए। और ये शनि नवमांश कुंडली के अंदर भी नीच का नहीं होना चाहिए, षडबल में बलवान होना चाहिए। प्रिय दर्शकों, अभी हम लोग जानेंगे कि शनि कौन से पाप ग्रह, कौन से ग्रहों के साथ युति करके बैठा हो तो बिल्कुल अच्छा फल नहीं देता। तो आइए देखते हैं।
अगर सूर्य शनि की युति होती हो तो संघर्ष योग निर्माण होता है। चंद्र शनि की युति होती हो तो विष योग बनता है। मंगल शनि की युति अस्थि भंग बनाता है। बुध शनि की युति मंद योग बनाता है। शनि राहु और केतु के साथ युति करके बैठा हो तो श्रापित योग बनाता है। अगर ये युति कुंडली के अंदर तीसरे, छठवें, सातवें, आठवें, दसवें या बारहवें भाव में हो जाए तो शनि के शुभ फल में कमी आ जाती है। प्रिय दर्शकों, आज के लिए बस इतना ही। आपको अच्छा लगा हो तो जरूर लाइक करना, सब्सक्राइब करना। नमस्कार।